आपको याद है, बच्पन में वो कौन सा खेल था जो आपको सबसे ज्यादा पसंद था? कबड़ी, कंचे, गिली, कैरम, पासे, क्रिकट, लगोरी, पतंग बाजी, साप सीधी, मंकला खेल, खोखो, छुपन छुपाई, हमारे पास खेलों की एक लंबी सूची है, लेकिन एक ऐसा खेल है जो हम सभी खेलना पसंद करते थे, वो खेल जो हम नदी, तालाब, जील, में और बारिश में खेला करते थे, हमारे पूरवज किसान थे, और हमारे शरीर पर लगी गीली मिट्टी, हमें अच्छी लगती थी, लेकिन हमारी आने वाली पीड़ी, उस पानी के लिए तरसेंगी, जिसमें हम खुशी-खुशी खेला करते थे, आपको यकीन नहीं होगा पानी की कमी के चलते, महराश्टर के लातूर जिले में टकराओ को नियंतर्त करने के लिए धारा 144 लगाई गई थी, इसके अंतरगत पानी के सुरोतों के निकट लोग समुह में नहीं खड़े हो सकते, क्या आपको मेरी बात समझ में आई? थोड़े समय में वो जगह जहां हम मस्ती से खेला करते थे, लड़ाई का मैदान बन जाएंगे, जहां शहर के लोग पानी के लिए लड़ाई करेंगे, हम इस तथे से कैसे इनकार कर सकते हैं, आने वाले समय में राज्य और देश आपस में लड़ाई नहीं करेंगे, क्या ह हमारे पूर्वज जानते थे कि हमें पानी को खरीदना भी पड़ेगा, क्या उन्हें यकीन होता, लेकिन आज ये बात सच है, इसी तरह से पानी के लिए विश्व युद्ध की संभावना भी है, पानी की समस्या चक्रवात या भूकम जैसी प्राकृतिक घटना नहीं है, क यहां वो किसी काम का नहीं रहेगा, गोदावरी नदी का जल्सरोत सूख चुका है, 40 प्रतिशत क्रिशना नदी उजाड हो चुकी है, गंगा नदी कितने समय तक 1280 रह पाएगी पता नहीं, कावेरी के बारे में तो आप सब जानते ही हैं, वर्ष 1989 में 22 नदियां प्रदू उपलब्ध था, लेकिन आज ये घटकर 30 लीटर हो चुका है, पानी के संसाधनों के बिना 83 प्रजातियां लुप्त हो चुकी है, क्या हम ये कह दें, कि हमारे गरीब किसान का 84 वा नंबर है, अभी तक 2 लाक, मुझे क्या फर्क पड़ता है अगर खेती ना रहे तो, क्या ब करते हैं, यही हाल गेहू और आलू का है, तो कीमतें क्यों नहीं बढ़ेंगी, इसी तरह से पानी के कारण भी नई समस्याइं पैदा हो रही हैं, अब आपको समझ में आया, पानी की समस्या किसी और की समस्या नहीं है, UNICEF की रिपोर्ट कहती है कि वर्ष 2014 तक 60 करोड बच्चों को पीने के पानी की समस्या का सामना करना पड़ेगा, इस स्थिती में उद्योग को अभी के मुकाबले में 30 गुना अधिक पानी की जरूरत होगी, इसी तरह से कृशी और बिजली उत्पादन के लिए बहुत सारे पानी की जरूरत होगी, हमेशा की तरह अगर हम इन आकुणों पर ध्यान नहीं देंगे, तो पानी की समस्या हमारी जिंदगी को नरक बना देगी, साफ शब्दों में आपको कैसा महसूस होगा, अगर लोग आपको आपका गाउं छोड़ने को कहें, लोग अपने गाउं को शहरों की और प्रवास कर रहे हैं, समय रहते समाधान नहीं निकाला गया, तो बहुत सारी समस्याइं पैदा हो जाएंगी, आपात स्तर पर शहर जरूरतों को पूरा नहीं कर पाएंगे, हम कहां जाएं, क्या हमारे आशू सूखी नदियों को भर सकते हैं, अब हम क्या कर सक एक ही तरीका है और वह है व्रिक्षा रोपन, बड़ी नदियों के दोनों किनारों पर एक किलोमेटर और छोटी नदियों की किनारों पर आधा किलोमेटर दूर तक पेड़ लगाएं, ऐसा करने का अधिकार केवल सरकार के पास होता है, आईए सांथ मिलकर इस समस्या के बा मत भूलें, हमारे पूरवज किसान थे और गीली मिटी हमें कितनी पसंद थी, अगर हमने इस समस्या का समाधान नहीं निकाला, तो हमें अपनी मात्र भूमी से रिफ्यूजियों की तरह जाना पड़ सकता है, हमारे आने वाली पीढ़ी हमें माफ नहीं करेगी सोचने का समय चला गया, बिना सुरक्षित पीने के पानी के हर 21 सेकेंड में एक बच्चा मर रहा है क्या पानी बहुत तेजी से कम हो रही है? नहीं बच्चा में बच्चा में आदा कर रहा है